दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं Shramjeevi super fast express train की, जो कि नई दिल्ली से राजगीर के बीच चलती है। इस वीडियो में मैं आपको इस ट्रेन के बारे में पूरी जानकारी, जैसे कि ये ट्रेन कहां से कहां तक चलती है, इसकी टाइमिंग के बारे में, इसमें कोचेस या डिब्बे कैसे लगे होते हैं, इस ट्रेन में खाने पीने की क्या व्यवस्था है और ये ट्रेन कौन से स्टेशन पर रुकती है। ये ट्रेन नई दिल्ली से बिहार के राजगीर तक चलती है और अपनी यात्रा के दौरान यह नई दिल्ली, उत्तर प्रदेश और बिहार तीनों राज्यों को जोड़ती है। Shramjeevi super fast express train New Delhi से दोपहर के एक बज के दस मिनट पर चलती है और चलने के दूसरे दिन सुबह दस बज के पच्चीस मिनट पर राजगीर स्टेशन पहुंचती है। और राजगीर से ये ट्रेन सुबह आठ बज के पाँच मिनट पर निकलती है और दूसरे दिन सुबह चार बज के चालीस मिनट पर नई दिल्ली पहुंचती है। इस यात्रा में ये ट्रेन टोटल 1103 किलोमीटर की दूरी कुल 20 घंटे 45 मिनट में तय करती है। इस यात्रा के दौरान ये ट्रेन 32 स्टेशनों पर रुकती है। दोस्तों, नई दिल्ली से राजगीर की तरफ जाने के लिए इसका नंबर होता है बारह हज़ार तीन सौ बानवे और राजगीर से नई दिल्ली की तरफ जाने के लिए इसका नंबर होता है बारह हज़ार तीन सौ इक्यानवे। श्रमजीवी एक्सप्रेस सप्ताह के सातों दिन चलती है। दोस्तों, इसके कोचस या डिब्बों के बारे में बात करें तो इस ट्रेन में आमतौर पर एलएचबी कोच होते हैं। इसमें फर्स्ट एसी का एक कोच होता है, दो कोच सेकंड एसी, छह कोच थर्ड एसी, एक पेंट्री कार या रसोईघर और छह स्लीपर क्लास एवं चार कोच जनरल के होते हैं। श्रमजीवी एक्सप्रेस का अंतिम चार्ट आमतौर पर ट्रेन प्रस्थान समय से तीन से चार घंटे पहले तैयार किया जाता है। दोनों ट्रेनों को शुरू से अंत तक गाजियाबाद लोको शेड आधारित वेब सेवन इलेक्ट्रिक लोकोमोटिव द्वारा चलाया जाता है। दोस्तों, इस ट्रेन में आपको खाने पीने की व्यवस्था मिल जाती है। ट्रेन के पेंट्री कार से आप खाने पीने का ऑर्डर कर सकते हैं और आईआरसीटीसी की वेबसाइट से भी खाना ऑर्डर कर सकते हैं। दोस्तों, नई दिल्ली से यह ट्रेन अपनी यात्रा शुरू करती है। ये ट्रेन नई दिल्ली से गाजियाबाद, मुरादाबाद, बरेली, शाहजहांपुर, लखनऊ चारबाग, निहालगढ़, मुसाफिर खाना, Sultanpur junction, Jaunpur city, Varanasi junction, Pandit Deendayal Upadhyay junction, Dildar Nagar junction, Gahmar, Buxar, Dumraon, Bihiya, Ara junction, Bihta, Danapur junction, Phulwari Sharif, Patna junction, Rajendra Nagar terminal, Patna Sahib, Fatuha junction, Khusropur, Bakhtiyarpur junction, Hanolt, Vena, Bihar Sharif, Nalanda और आखिरी स्टेशन राजगीर तक जाती है। दोस्तों, अगर आपने भी इस ट्रेन में सफ़र किया है तो अपने अनुभव कमेंट में ज़रूर बताएं। श्रमजीवी एक्सप्रेस की यह जानकारी अगर आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। जय हिंद दोस्तों।